तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? सब मस्त होंगे। तो आपका स्वागत है एक न्यू इंटरेस्टिंग ज़बरदस्त वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Eicher 241 की और सेटिंग्स के बारे में, और यहाँ पे हम जो है इसके साथ कुछ मॉडिफिकेशन करने वाले हैं, जैसे कॉन्फिग के अंदर स्पीड वगैरह बढ़ाएंगे। वैसे तो जो है मैंने पिछले वीडियो के अंदर इसकी जो सिंपल स्पीड है वो कितनी रहती है, तो लगभग से पिचहत्तर के आसपास रहती हैं। उस वीडियो को अगर आप देखना चाहते हो तो देख तो कलर वगैरह लाइटिंग वगैरह उस वीडियो में मैंने पूरी जो है डिटेल बता दी है। लगभग से छः मिनट का वीडियो होगा, छोटा ही है। और इसके अंदर हम जाएंगे कॉन्फिग के अंदर और इसकी स्पीड वगैरह बढ़ाएंगे और कल्टी को जो है नीचे करने के बाद कितना कुछ जो है इसका स्पीड वगैरह रहता है वो देखते हैं। तो जल्दी से करते हैं वीडियो को शुरू। तो अब जो है हम करेंगे कल्टीवेटर को डाउन। अब हमने कर दिया इसको डाउन और अब चलाने वाले हैं इसकी स्पीड वगैरह। तो इसकी स्पीड जा रही है लगभग से एट के आसपास है और पूरी जो है इसको अगर दबा देंगे तो लगभग से सेवन और एट के बीच इसकी स्पीड रहने वाली है, एट से ज़्यादा होने वाली है नहीं। तो और इसको थोड़ा सा और ऊपर करते हैं तो इलेवन तक इसकी स्पीड वगैरह जाने वाली है, जहाँ तक मैंने देखा है। यहाँ पे जो है टेन गई हैं और भी इसको ऊपर कर सकते हैं। चार बार अगर इसको पूरा डाउन करके और चार बार अगर क्लिक करोगे तब तक जो है इसकी फसल वगैरह कटाई होती रहती है। जब तक मैंने देखा है तो ऐसा ही हुआ है। अब हमने जो है चार बार क्लिक कर दिया है और इसकी कल्टीवेटर की हाईएस्ट स्पीड रहती है लगभग से पच्चीस वगैरह तक चली जाती हैं। तो अभी गई हैं बाईस और इतनी जो है लगभग से गई हैं। तो अभी और एक क्लिक करते हैं तो कटिंग वगैरह तो हो रही है। तो मैंने कहा था कि 25 वगैरह चली जाएगी, तो 30 से भी जो है ज़्यादा जा चुकी हैं, 35 के वगैरह, और कटिंग वगैरह भी हो रही हैं। तो कॉन्फिग वगैरह करेंगे तो बहुत ज़्यादा इसकी स्पीड वगैरह होने वाली है। तो वो देख लेते हैं कितनी कुछ होती है खड़े ही के अंदर, तो जो है यही स्पीड होने वाली है। तो सबसे पहले हम करते हैं कल्टीवेटर को आउट, इसको कर देते हैं पूरा एकदम से ट्रैक्टर को सिंपल। और अब इसकी कॉन्फिग वगैरह को बढ़ा देते हैं। यहाँ से तो जो है लाइटिंग वगैरह मैंने ऑन तो की नहीं है, बट इसकी जो हमारी लाइटिंग वगैरह तो उससे मैंने आपको पिछले वीडियो में बता दिया है, तो देखने की कुछ ज़रूरत है नहीं। तो हम इसके कॉन्फिग के अंदर जाते हैं और ये सब कुछ जो चीज़ें हैं इसकी स्पीड पूरी टोर कर देते हैं पूरा, और ब्रेक वगैरह इसको भी पूरे ही करते हैं। तो इसकी यही जो है लास्ट स्पीड यही रहती है और आगे से ऊपर वगैरह तो जो है ये आसानी से हो ही जाता है। और स्ट्रिंग और इसको जो हैंडल है उसको हम पूरा कंट्रोल कर देते हैं। और टायर वगैरह तो जो है ये सिंपल आपको चेंज करना आते ही हैं, तो इसको बताने की कोई ज़रूरत है नहीं। तो आप जो है चेंज करना चाहो तो कर सकते हो। कॉन्फिग के अंदर इसकी स्पीड वगैरह देखते हैं पूरी बढ़ाने के बाद। तो अब इस ये जा रहा है ट्रैक्टर लगभग से पिचहत्तर तो कंप्लीट कर दिया है, सौ के आसपास तो आराम से जाएगी, क्योंकि हर ट्रैक्टर सौ से पार हो जाता है। तो सौ तो हो गया, एक सौ दस, और ये इसकी स्पीड इतनी ज़्यादा जाएगी नहीं मेरे हिसाब से। तो, तो हम देखते हैं इसका जो मैं फोर्स है वो भी बढ़ा देता हूँ, पूरी स्पीड देख लेते हैं। इसका मैंने फोर्स है वो भी बढ़ा दिया है। अब इसका एंड आने वाला है, तो तब तक देखते हैं कितनी होती है।
140 के आसपास 140 के आसपास जाएगी, क्योंकि इतना ही इसका एंड वगैरह मैंने देखा है। तो आपको मैंने लाइव बताया है कितना कुछ रहता है। ऐसे ही आप जो है ऐसे ही कुछ ट्राई वगैरह करने वाले हो जब आपके पास ट्रैक्टर आएगा। और इसके अंदर हम क्या कुछ चेंजेस कर सकते हैं, फन मोड करके वो सिस्टम मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया नहीं था क्योंकि वीडियो बड़ा हो रहा था। तो इसके अंदर देख लेते हैं, फन मोड को कर दिया है पूरा ऑन। और अब इसकी देखते हैं स्पीड, स्पीड 200 से आर हो चुकी है, 300 की आसपास 300 हो चुकी हैं और 300 क्या अब 400 के आसपास भी होने वाली हैं। और इसने स्पीड को पार कर लिया है 400, लगभग से 400 से आस आसपास जाती हैं, 415 या फिर इतनी कुछ जाती हैं, क्योंकि जब तक मैं मोड़ता हूं तो इसका ये ऐसे जो है खड़ा भी हो जाता है। ये दोस्तों ये जो है अब फन मोड के अंदर ये इसको मैं आपको उड़ा के दिखाता हूँ, इसका जो है क्या कुछ सिस्टम रहता है मैं आपको उड़ा के भी जो है दिखा देता हूँ ये कैसे को जो है उड़ने वाला है। स्पीड आपने देख ली है 400 के आसपास जाने वाली है। तो अभी इसको पूरा रोकना पड़ेगा और अब इसकी स्पीड वगैरह देखते हैं। ये दोस्तों ये है आगे से ऊपर और ये कुछ ऐसे फन मोड के अंदर कुछ ऐसे ही स्टंट करता है हर ट्रैक्टर। ये दोस्तों तो ये भी कुछ ऐसे ही स्टंट करेगा। अभी हम इसकी स्पीड धीरे करते हैं स्टंट करने के बाद, तो ये दोस्तों धीरे स्पीड के अंदर कितना एकदम से स्लो मोशन हो जाता है। जैसे हम रील बनाते हैं वैसे इसका भी जो है स्लो मोशन होता है। अब हमने जो है पूरा स्लो मोशन कर रखा है और ये धीरे धीरे से जो है हो रहा है, पलटी हो रहा है पूरा एकदम से डाउन वगैरह। तो ये कुछ सिस्टम है। तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक वगैरह कर देना। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर।